नमस्कार दोस्तों, guide of mad में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं आप लोगों का दोस्त अभिषेक और चलिए दोस्तों बात करते हैं आज फिर से एक और नई वीडियो की। आज की वीडियो का कंटेंट है बहुत ही सिंपल और बहुत ही आसान। चलिए देखते हैं कैसे। आज के कॉन्सेप्ट की बात करेंगे तो आज का कॉन्सेप्ट है प्रोडक्ट sale on finance, यानी कि अगर आप चाहते हैं कि आप कोई भी प्रोडक्ट सेल करें और आप फाइनेंस सर्विस का इस्तेमाल करना चाहते हैं, जैसे कि आप लोग जानते होंगे फाइनेंस की जो सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं अभी बजाज, तो Bajaj Finance से आप फाइनेंस करवाते हैं कोई प्रोडक्ट और आप कुछ पेमेंट करते हैं Down payment और कुछ पेमेंट Bajaj Finance के थ्रू करते हैं। तो इस केस में आप लोग एंट्री कैसे पास करेंगे और किस तरह से आप लोग को एंट्री रिकॉर्ड करनी चाहिए, ये सारी बातें आज इस वीडियो में करूंगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट आप लोगों से है, प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, क्योंकि इसी तरह के वीडियो कंटेंट आप लोगों को इस चैनल पर मिलता रहता है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं और आप लोगों को समझाते हैं ये कंटेंट कैसे काम करता है। सबसे पहले हम लोग एक एग्जाम्पल लेते हैं। दोस्तों मान लीजिए कि हम लोग यहां पर एक प्रोडक्ट खरीद रहे हैं, मान लेते हैं कि हम लोग एमआई का एक टीवी परचेज कर रहे हैं जिसकी कॉस्ट है 25,000 रुपीस और 25,000 रुपीस है, साथ में Down payment उस व्यक्ति ने हमें कर दिया है 5,000 रुपीस और जो 20,000 रुपए है वो हमें क्या मिला है फाइनेंस, यानी कि 20,000 रुपए जो हमें मिला है वो फाइनेंस करवा लिया है उसने। तो अब इसकी एंट्री कैसे होगी? तो दोस्तों हमने यहां बात की कि पच्चीस हजार रुपए का आपका टीवी है और साथ ही पांच हजार रुपए का Down payment उस व्यक्ति ने आपको कर दिया है और बीस हजार का Bajaj Finance से उसने फाइनेंस करवाया है। तो सीधी सी बात है, अब इसकी एंट्री कैसे करेंगे चलिए देखते हैं। मैंने वाउचर्स क्रिएट कर लिए हैं। सबसे पहले हम सेल्स एंट्री रिकॉर्ड करेंगे, तो चलिए वाउचर पे चलते हैं और एक सेल्स एंट्री रिकॉर्ड करते हैं। सेल्स एंट्री रिकॉर्ड करते समय सबसे पहले हमने तारीख डाल दी और तारीख डालने के बाद अब हमें क्या करना है, अब हमें यहां पर एक पार्टी क्रिएट करनी है। पार्टी का नाम हम रख देते हैं, जैसे पार्टी का नाम कुछ भी हो सकता है, जैसे मैंने यहां पे क्रिएट कर दिया that is Ravi Malhotra. तो मेरी पार्टी है रवि मल्होत्रा, क्योंकि ये फाइनेंस करवा रहा है मेरे से तो इसका नाम मैंने लिख दिया। और अब यहां पर आप लोगों को क्या करना है, यहां पर आप लोगों को कुछ भी सिलेक्ट नहीं करना है, इसमें से आपको यहीं पे करना है alt C, you have to create a new group. और वो ग्रुप क्या रहेगा मैं आपको बताना चाहूंगा। यहां पर आप एक नया ग्रुप बनाइए that is Bajaj finance debtor. अब ऐसा क्यों करना पड़ रहा है मैं आपको बताऊंगा, पहले आप लोग इसे डेटर के अंदर ही बनाइए और इससे आपको क्या फायदा मिलेगा मैं आपको बता देता हूं। इसको करना है एंटर एंड then accept. अब इसका फायदा ये रहेगा कि अगर आपने फाइनेंस, जो Bajaj Finance का डेटर है वो क्रिएट किया तो जितने भी लोगों ने आपसे कंपनी में, आपकी कंपनी में फाइनेंस के थ्रू सामान खरीद रहा होगा उन सबका बैलेंसेस आपको इसके अंदर, इस ग्रुप के अंदर दिखाई देने लग जाएगा। तो इससे आपको पता रखता रहेगा कि कितने लोगों ने अभी तक पेमेंट दी है और कितने लोगों ने अभी तक पेमेंट नहीं दी है। तो साथ साथ आपको सारा का सारा स्टेटमेंट इसमें पता लगता रहेगा। कैसे, मैं अभी आपको दिखाता हूं। तो चलिए सबसे पहले इसको आपने क्रिएट कर लिया है और कंट्रोल ए एंड then आप कंट्रोल ए करिए यहां पर भी। उसके बाद आप यहां पर सेल्स अकाउंट ले लेंगे और आपका जो प्रोडक्ट है वो यहां पर सिलेक्ट कर लेंगे। जैसे कि मेरा प्रोडक्ट है that is M I smart TV और फोर्टी इंच का है। तो यहां पर मैंने बता दिया कि मैं कितनी क्वांटिटी खरीद रहा हूं। तो यहां पर जो मल्होत्रा है, रवि मल्होत्रा, उसने एक क्वांटिटी परचेज किया है और जिसका प्राइस है ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज। तो यहाँ पर ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज प्राइस है, लेकिन मैं यहाँ पर एक कॉलम इंसर्ट करके बताऊंगा आप लोगों को ताकि जो है मेरा बिल्कुल सही अमाउंट आए। तो इसके लिए मुझे यहाँ पर एक इंक्लूसिव ऑफ प्राइस का कॉलम चाहिए होगा, जिसके लिए मेरे को एफ ट्वेल्व प्रेस करना होगा और एफ ट्वेल्व प्रेस करने के बाद मुझे यहाँ पर शो मोर कॉन्फ़िगरेशन येस करना होगा, क्योंकि जो पच्चीस हजार प्राइस मैंने आपको बताया है वो इंक्लूसिव ऑफ टैक्स है। तो यहाँ पर आप लोगों को शो मोर कॉन्फ़िगरेशन येस करना है और शो ऑल कॉन्फ़िगरेशन को भी येस करना है। इसको येस करते ही आपको एक ऑप्शन दिखाई देने लग जाएगा जिसका नाम है, ये देखिए, ये है प्रोवाइड इंक्लूसिव ऑफ टैक्स। तो आप इसे येस करिए, क्योंकि जो प्राइस आप बता रहे हैं पच्चीस हजार रुपए वो इंक्लूसिव ऑफ टैक्स है। तो यहां पर आप बताएंगे, एंटर करेंगे और अमाउंट आप लोगों को यहां पे स्पेसिफाई करना है, that is inclusive of tax amount, that is twenty five thousand rupees. और जैसे ही आप वो स्पेसिफाई करेंगे तो आपका मेन अमाउंट आपको यहाँ पे मिल जाएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, आपको इस पे सीजीएसटी और एसजीएसटी लगा देना है और सीजीएसटी एसजीएसटी लगाने के बाद आपका जो टोटल अमाउंट बनेगा वो आप देख सकते हैं पच्चीस हजार रुपए बन गया है। अब क्या करना है, अब देखिए दोस्तों, जैसे ही आप सेल की एंट्री पास कर लेते हैं, दोस्तों एक बात का और ध्यान रखिएगा, जब सेल एंट्री आप पास कर रहे हो तो एक बात का यह ध्यान रखिएगा कि यहां पर बिल रेफरेंस ना बनाइए। बिल रेफरेंस जो कि है आपका रवि मल्होत्रा है, तो रवि मल्होत्रा बनाते समय आप लोग को ये ध्यान रखना है बिल बाय बिल का ऑप्शन नो रहना चाहिए, क्योंकि इसका कोई बिल हम लोग क्रिएट नहीं कर रहे हैं। सिंपली हम इसको एक पर्सन ही है, ये हमारा एक कस्टमर है और जिसने हमसे फाइनेंस पर सामान खरीदा है, तो इसको हम कस्टमर के तौर पर ही ट्रीट करेंगे और इसका पैसा कस्टमर नहीं देगा, इसका पैसा तो हमें Bajaj Finance से ही मिल जाएगा। तो बस आपको इसको एंटर करना है और एंटर करने के बाद इसके बाद एंटर करके इसे एक्सेप्ट कर लीजिए। अब जैसे ही आपकी सेल एंट्री हो चुकी है आज के दिन, तो आज के दिन एक एंट्री आपकी और होगी, वो ये कि इस व्यक्ति ने हमें Down payment दे दी है। अब Down payment रिसीव करनी है तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, एफ सिक्स में जाकर तुरंत एंट्री करनी है आज के डेट पर। तो अब इसे मोड चेंज कर लेते हैं हम लोग, कंट्रोल एस से डबल एंट्री मोड कर लेते हैं और यहां पर to by debit credit mode हम ऑन कर लेते हैं। तो ये डेबिट क्रेडिट मोड ऑन कर लिया। अब मुझे किस पार्टी से पैसा रिसीव हो रहा है, तो मेरी जो पार्टी है वो है रवि मल्होत्रा। अब रवि मल्होत्रा ने मुझे कितनी पेमेंट कर दी, दैट इज फाइव थाउजेंड। और जो पेमेंट की है वो किसी भी मोड में कर सकता है, या तो फोन पे कर सकता है या तो आपको आ, वो कैश दे सकता है। तो सीधी सी बात है, रवि मल्होत्रा ने मुझे पेमेंट दी है कैश में, तो मैं यहाँ पर कैश का लेजर शो मोर से ले, ले सकता हूँ। तो शो मोर से मेरा कैश का लेजर यहाँ पर आ गया है और मैंने कैश का लेजर ले लिया है और ये मेरी एंट्री हो गई। तो आज के दिन रिसिप्ट की एंट्री भी हो चुकी है। अब दोस्तों बाकी जो बच गया इसका पेमेंट मुझे दो तीन दिन के बाद कौन कर देगा, Bajaj Finance. दो तीन दिन के बाद Bajaj Finance मुझे पूरा पेमेंट कर देगा। बट ये याद रखिएगा, जब भी Bajaj Finance आप लोगों को पूरी पेमेंट करेगा तो क्योंकि उस बंदे ने आपका फाइनेंस करवाया है किससे, बजाज के कार्ड से, बाकी की पेमेंट को तो फाइनेंस कंपनी आपको पेमेंट करेगी। तो यहां पर आप लोगों को क्या करना है, इसके लिए मैं आपको बताना चाहूंगा। पहले उससे पहले मैं आपको दिखा दूंगा कि ये देखिए बैलेंस शीट के अंदर अगर आप यहां देखें तो यहां पर डेटर के अंदर अगर आप जाएंगे तो आपको दिखेगा Bajaj Finance का डेटर दिख रहा है। उसके अंदर अगर जैसे ही आप एंटर करेंगे तो जितने भी डेटर्स होंगे, यानी जितने भी लोगों ने Bajaj Finance का use किया होगा और उसके थ्रू आपके साथ ट्रांजैक्शन की होगी, उन सभी को यहां पर ये शो कर देगा और आपको पता लगता रहेगा कि किसने फाइनेंस से पैसा दिया है और कौन अभी पेंडिंग में चल रहा है। तो चलिए अब इससे पैसा रिसीव करते हैं, लेकिन ये व्यक्ति पैसा नहीं देने वाला, पैसा कौन देने वाला है? Bajaj Finance. और Bajaj Finance हमेशा जो आपको पेमेंट करेगा वो बैंक में करेगा, तो आपको उसकी भी एंट्री पास करनी है। रिसिप्ट में जाइए और दो तीन दिन के बाद आपको एंट्री करनी है, तो मैं दो तारीख को एंट्री पास कर रहा हूं यहां पर। और अब हमें यहां पर क्रेडिट तो रवि मल्होत्रा को ही करना है, लेकिन फिलहाल यहां पर जो अमाउंट आएगा वो बीस हजार रुपए आएगा और जो आपको पेमेंट रिसीव होगी वो बैंक में रिसीव होगी। अब जैसे कि मैंने आपको बताया कि जब आपको Bajaj Finance पेमेंट देता है तो वो पूरी पेमेंट नहीं देगा, क्योंकि Bajaj Finance को जो पेमेंट मिलने वाली है वो तो इंस्टॉलमेंट में मिलने वाली है, तो वो उसका कुछ चार्ज काट लेता है। यानी अगर आपको तीन दिन में ही पेमेंट चाहिए Bajaj Finance के थ्रू तो आपको Bajaj Finance को चार्ज पे करना पड़ेगा। इसका मतलब Bajaj Finance आपको बीस हजार रुपए की पेमेंट नहीं देगा, वो थोड़ा सा अमाउंट कट कर लेगा। तो यहां पर वो अपने हिसाब से आपको बता देता है। तो यहां पर मान लेते हैं कि उसने उन्नीस हजार आठ सौ आपको दिए और दो सौ रुपए का जो चार्ज है उसने लगा दिया, जिसको हम यहां पर डेबिट करने वाले हैं और उसके लिए हम एक लेजर क्रिएट करेंगे, that is Bajaj finance charge. तो Bajaj Finance चार्ज आप यहां पे लेजर क्रिएट कर लीजिए और इसे रख दीजिए अंडर इनडायरेक्ट एक्सपेंस। तो इस तरीके से आप एंट्री को पास करेंगे। इसमें जीएसटी नॉट एप्लीकेबल कर दीजिए, जीएसटी नहीं है इसके अंदर, और एंटर करके इसे एक्सेप्ट कर लीजिए। आप देख सकते हैं कि दो सौ रुपए का जो फाइनेंस है वो आप लोगों को Bajaj Finance को देना पड़ा दो सौ रुपए का चार्ज, क्योंकि आपने एडवांस में पेमेंट रिसीव कर लिया है तीन दिन पहले ही। और सीधी सी बात है, जो पेमेंट Bajaj Finance को मिलने वाला है रवि मल्होत्रा से, वो तो किश्तों में मिलने वाला है, वो तो इंस्टॉलमेंट में मिलने वाला है, लेकिन वो अगर आपको आज पेमेंट कर रहे हैं तो आपको कम से कम उसका चार्ज तो देना ही पड़ेगा। तो इस तरीके से आपको आज पेमेंट मिल गई उन्नीस हजार आठ सौ रुपए की और दो सौ रुपए Bajaj Finance ने अपना चार्ज काट लिया। तो इस तरीके से आप एंट्री पास कर सकते हैं। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को इस वीडियो में ये सारी बातें समझ में आ चुकी होंगी। अब आप देख सकते हैं बैलेंस शीट में एक बार स्टेटस चेक करा दूं आप लोगों को, ये देख सकते हैं बैलेंस शीट में सारा स्टेटस खत्म हो चुका है, आपके बैंक अकाउंट में आपका पैसा आ चुका है और आप सारी एंट्री कंप्लीट हो चुकी है। तो दोस्तों इस तरीके से ये एंट्री होती है। अगर आप लोगों को प्रोडक्ट ऑन फाइनेंस का जो कॉन्सेप्ट है वो अच्छे से समझ में आ गया हो तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर देना। चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर देना ताकि इसी तरह की वीडियो कंटेंट आप लोगों को मिलता रहे। चलिए फिर मिलते हैं एक और नई वीडियो में, फिर नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं आपसे। Thank you so much for watching this video. Have a wonderful day दोस्तों, हैप्पी लर्निंग, बाय।